दोस्तों आज के इस वीडियो पे kucoin के मार्टिंगल ट्रेडिंग बॉट के ऊपर यहाँ पर बात करेंगे। जब आप kucoin के एप्लीकेशन को ओपन करोगे और ट्रेडिंग बॉट पे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेगी, एक एक्स्ट्रा बोट आपको देखने को मिलेगी जिसका नाम है मार्टिंगल ट्रेडिंग बॉट। हालांकि यहाँ पे पांच ट्रेडिंग बॉट ऑलरेडी काम हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर एक न्यू अपडेट है, आप देख सकते हो न्यू मार्टिंगल ट्रेडिंग बॉट। तो इसके ऊपर यहाँ पर बात करेंगे कि आप इसे यहाँ पर कैसे यूज कर सकते हो, मार्टिंगल ट्रेडिंग बॉट किस तरह से यहाँ पर काम करती है। यहाँ पर ऑलरेडी मैंने एक ट्रेडिंग बोर्ड यहाँ पे लगा रखा है, तो आप इसे भी चेकआउट कर सकते हो। इसके बारे में टोटल हम यहाँ पे बात करेंगे कि कितना से आपको स्टार्ट करनी चाहिए जिससे कि आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सको। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम की लिंक मिलेगी जहाँ पर मार्केट के अपडेट हो, कॉल्स हो, मैं शेयर करता हूँ, तो आप उसे वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। तो मार्टिंगल ट्रेडिंग बोर्ड के ऊपर अगर हम यहाँ पे बात करें तो बेसिकली ये एक तरह का गैम्बलिंग टाइप का बोट आप इसे बोल सकते हो। बट अगर आप इसे फ्यूचर ट्रेड करते, अगर मार्टिंगल ट्रेडिंग को फ्यूचर ट्रेड पे आप यूज कर रहे होते तब ये गैम्बलिंग होती, बट ये स्पॉट ट्रेडिंग पे चल रही है तो यहाँ पर ये काफ़ी प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी से। और मुझे लगता है कि अगर आप यहाँ पे 500 डॉलर, हज़ार डॉलर से यहाँ पर इसे बोट को यूज करो तो डेली का अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर बना सकते हो। तो डेली का तीन से दस परसेंट तक का प्रॉफिट इजीली बन सकता है अगर आप 500 या हज़ार डॉलर से इसे ट्राई करते हो तो। अब मार्टिंगल ट्रेडिंग बोट को अच्छे से समझने के लिए हम यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। याद रहे ये एक एग्जाम्पल है, किसी तरह का आपका प्रमोशन नहीं है, किसी तरह के स्पॉन्सरशिप नहीं है। ये मैं एक्चुअली मैं मेरे बड़े भाई जो है वो इस प्लेटफॉर्म को प्ले करते हैं जी, जो कि कलर प्रेडिक्शन वेबसाइट है। तो इंडिया में कलर प्रेडिक्शन की वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा चल रही है। अगर आप पाकिस्तान या बांग्लादेश से हो तो I don't know, but India में ये चीज़ें काफ़ी अच्छे से चल रही है। तो इसके थ्रू मैं एक आपको एग्जांपल यहाँ पर बताने वाला हूँ, तो आराम से अच्छे से समझनी है, वरना बाद में आप बोलोगे आपको समझ में नहीं आया, इसलिए ईजिली वे पे आपको समझना है। कलर प्रेडिक्शन वेबसाइट में यहाँ पर क्या होती है कि आपको कलर प्रेडिक्ट करनी होती है। ज्वाइन ग्रीन, ज्वाइन रेड, ये दो कलर आपको प्रेडिक्ट करना पड़ता है। इसके लिए एक टेलीग्राम का चैनल भी है जो कि ये प्रेडिक्ट करता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये इसने कहा यहाँ पे ग्रीन लगाने के लिए, अगर ये ग्रीन लूज करता है, आप ये देखो ग्रीन पे सौ रुपये ये लगाने को बोलता है। अगर आप इसे लूज करते हो तो फिर ये क्या बोलता है कि अब जो नेक्स्ट बेट होगी जो कि रेड यहाँ पे बोला गया है, इसमें तीन गुना अमाउंट बढ़ा देने के लिए, मतलब एक सौ इंटू थ्री तीन सौ, अब ये यहाँ पर विन हो चुका है। फिर से इसने यहाँ पर बोला है रेट पे सौ रुपये लगाने के लिए, यहाँ पर ये लॉस लॉस हो चुका है, आप देख सकते हो। इसके बाद फिर से इसने कहा कि रेट पे लगाने के लिए, लेकिन तीन सौ मतलब सौ इंटू थ्री, तीन के मल्टीप्लाई पे, तो तीन सौ लगाया, ये यहाँ पर लॉस हो चुका है। इसके बाद फिर से इसने रेट को कहा कि नौ सौ रुपये लगाओ, मतलब थ्री ती, तीन सौ इंटू थ्री, तीन का मल्टीप्लाई नौ सौ, तो नौ सौ भी यहाँ पर लॉस हो चुका है, आप देख सकते हो। फिर इसने ग्रीन पे कहा है सत्ताईस सौ रुपये लगाने को, मतलब नौ सौ इंटू थ्री, तीन गुना बढ़ाने को सत्ताईस सौ, तो ये यहाँ पर विन हो चुका है। तो ओवरऑल सिचुएशन पे यहाँ पर देखें तो सोलह सौ रुपये का विन हो चुका है। मतलब यहाँ पर बेट प्ले की जाती है कि अगर आप सौ रुपये लगाते हो और वो जीत जाते हो तो खेल खत्म, फिर से आप स्टार्ट कर सकते हो सौ रुपये से ही। लेकिन अगर आप यहाँ पर सौ रुपये हार जाते हो तो तीन के मल्टीप्लाई पे आपको लगानी है तीन सौ। फिर अगर आप यहाँ पे हारते हो तो तीन के मल्टीप्लाई पे नौ सौ लगानी है। फिर अगर आप हारते हो तो सत्ताईस सौ के मल्टीप्लाई, नौ सौ के मल्टीप्लाई सत्ताईस सौ लगानी है। तो इस तरह से आपका जो बेट है वो बढ़ता जाता है और आप उसे, उसकी जो वैल्यू होती है दो गुना तीन गुना अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर जो मार्टिंगल ट्रेडिंग बॉट है वो कुछ इसी हिसाब से यहाँ पे काम करती है, बट ये स्पॉट ट्रेडिंग पे चल रही है। जब ये फ्यूचर ट्रेड पे आए तो ये गैम्बलिंग हो सकता है, बट स्पॉट ट्रेडिंग पे मुझे नहीं लगता कि कोई रिस्क है। अब ये मैं आपको यहाँ पर ये समझाता हूँ कि ये बेसिकली कैसे प्ले की जाती है। अब आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करोगे तो अब आप देख सकते हो आपका टोटल यहाँ पे पोजीशन शो हो रहा है। अब मार्टिंगल ट्रेडिंग बोट के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना है तो इसे भी आप अच्छे से सुनना ताकि आपको समझ में आ जाए। सपोज करो कि आपके पास तीन सौ दस डॉलर है, तो यहाँ पर मैं इसे कर दे रहा हूँ तीन सौ दस डॉलर सपोज करो कि आपके पास है, ओके। तो अब आपने ये सोचा, आप ये सोचो कि बीटीसी का प्राइस चल रहा है सत्रह हज़ार एक सौ सत्तर डॉलर पे। अब आपको ये अब आपने मार्टिंगल ट्रेडिंग बोर्ड पे ये सेट किया है कि जब भी इसकी प्राइस जो है वो चार परसेंट या पाँच, सपोज करो कि पाँच परसेंट डाउन जाती है तो आप उसमें ट्रेड लेते रहोगे और जब जब ये पाँच परसेंट डाउन जाती रहेगी तब तब आप अपना जो ट्रेड का अमाउंट है वो बढ़ाते चलोगे। तो आपने ऐसा किया कि तीन सौ दस डॉलर है आपके पास, बीटीसी का प्राइस जब सत्रह हज़ार एक सौ डॉलर पे, सत्रह हज़ार एक सौ सत्तर डॉलर है, जब इसकी प्राइस पाँच परसेंट डाउन हो जाती है, पाँच परसेंट आप ये सोचो कि मान लो इसकी प्राइस सत्रह हज़ार, सोलह हज़ार, इसकी प्राइस नौ सौ डॉलर आ चुकी है, ठीक है। ये आप इसी हिसाब से मान सकते हो, अभी पूरी कैलकुलेट करोगे तो काफ़ी दिक्कत होगी। तो आप ये समझो कि सोलह हज़ार नौ सौ डॉलर आ गई है, तो सत्रह हज़ार एक सौ सत्तर पे अगर आपने दस डॉलर का बाई किया है तो सोलह हज़ार नौ सौ डॉलर पे आप बीस डॉलर का बाई करोगे, मतलब ऑटोमेटिक बाई हो जाएगी क्योंकि आपके पास तीन सौ दस डॉलर है और ये पाँच पोजीशन पर बढ़ जाएगी। आप देखते रहना।
तो जब जब पाँच परसेंट का डाउन जाता रहेगा आपकी पोजीशन की साइज बढ़ती जाएगी। पहला इसने दस डॉलर का लिया है, दूसरा इसने बीस डॉलर का लिया, फिर से ये, आ, फिर से ये पाँच परसेंट का डाउन गई, तो फिर ये अगर डाउन ही जा रही है, मान लो फिर से पाँच परसेंट डाउन चली गई, तो अब ये बाई करेगा चालीस डॉलर का। फिर ये अगर पाँच परसेंट डाउन चली गई, वो मार्केट डाउन पे डाउन जा रही है, फिर पाँच परसेंट डाउन चली गई, तो अब ये बाई करेगा अस्सी डॉलर का। फिर से अगर पाँच परसेंट का डाउन जा रही है तो ये बाई करेगा एक सौ साठ डॉलर का। तो अब आप देख सकते हो तीन सौ दस डॉलर जो है वो पाँच पोजीशन पर बढ़ चुके हैं और जैसे जैसे ये डाउन जा रही है ये बाई करता जा रहा है। अब आपने इसमें ऐसा सेट करके रखा होगा कि जैसे ही आपकी बोट तीन परसेंट प्रॉफिट में जाती है तो ये यहाँ पर सेल आउट कर देगी। अब आप ये सपोज करो कि पहला इसने दस का बाई किया, फिर इसने बीस का बाई किया, फिर इसने चालीस का बाई किया। इसी दौरान चालीस में जब आपने बाई किया तो ये तीन परसेंट का आप चली गई, तो चालीस बीस साठ दस सत्तर, सत्तर डॉलर का जो भी एवरेज प्राइस होता है वहाँ से तीन परसेंट का जैसे ही अप जाएगी तो ये यहाँ पर सेल करके निकल जाएगी। तो इस बोट को आपको उस कॉइन पे यूज करना है जिसमें लिक्विडिटी हो, जिसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो, जैसे बीटीसी हो, इथीरियम हो, जो स्कैसियस कॉइन है, डॉट है, या फिर एक्सआरपी हो, अडा हो। तो इन सब कॉइन पे आपको यूज करना चाहिए जिसमें लिक्विडिटी हो, जिसमें आपके लॉस के चांसेस कम हो। अब मैं इसे आपको यूज करके दिखाता हूँ। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो increase position when price drops by zero point one to fifteen percent. तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि अगर बीटीसी आपके हिसाब से सिलेक्ट करना है कि आप कितना परसेंट डाउन होने पे आपकी जो बाइंग अमाउंट है उसे बढ़ानी है। तो सपोज करो कि इसे मैंने पाँच परसेंट ही बोला था, तो पाँच परसेंट मैं इसे करता हूँ। तो यहाँ पर मैं पाँच परसेंट सेट कर देता हूँ। ये आप अपने हिसाब से तीन परसेंट दो परसेंट जितना आप चाहो। बेसिकली आप दो परसेंट करोगे तो बेटर है, क्योंकि दो परसेंट का बीटीसी अप डाउन होता रहता है। तो दो परसेंट मैंने यहाँ पर सेट कर दिया, मतलब हर जब भी बीटीसी दो परसेंट डाउन आएगी आपकी पोजीशन की जो साइज होगी वो बढ़ती जाएगी। तो वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। मैक्सिमम पोजीशन कितनी आप ओपन करनी है वो आपके ऊपर डिपेंड है। जैसा कि तीन सौ दस डॉलर है तो पाँच डॉलर पाँच पोजीशन आप यहाँ पे कर सकते हो। ये बीस इंटू दस इंटू बीस, बीस इंटू चालीस, इस तरह का पोजीशन ये ओपन करती रहेगी। Multi multiple for position increase कितनी तक बढ़ानी है तो टू एक्स लास्ट है, आप चाहो तो वन पॉइंट फाइव भी कर सकते हो, बट टू ही बेटर है तो मैंने टू किया है। आप जैसा कि दस इंटू बीस उन्नीस चालीस, तो दो अगर पोजीशन ओपन करते हो तो जैसे जैसे इसकी दो परसेंट के डाउन जाएगी ये आपकी जो पोजीशन साइज है वो बढ़ाती जाएगी। जैसे ही इसको परसेंटेज प्रॉफिट मिलेगा तो प्रॉफिट का साइज आप यहाँ पे सेट कर सकते हो कितनी परसेंट चाहिए। पाँच मैंने यहाँ पर सेट कर दिया। अब इसका मतलब क्या हो रहा है कि बीटीसी का प्राइस जैसे ही दो परसेंट डाउन जाएगा आपकी जो पोजीशन बाइंग होगी वो बीस डॉलर हो जाएगी। फिर से दो परसेंट का डाउन जाएगा तो फिर चालीस डॉलर पे ये यहाँ पर बाई कर लेगी। फिर से ये दो परसेंट डाउन जाएगा तो फिर अस्सी डॉलर का ये यहाँ पर बाई करेगी। और जैसे इसको पाँच परसेंट का एवरेज प्राइस जो भी हो आपका पाँच परसेंट का इसको प्रॉफिट मिलेगा, ये यहाँ पर सेल करके निकल जाएगी। और फिर सेल करने के बाद फिर उससे वो सिलसिला चालू हो, फिर से वो सिलसिला चालू हो जाएगा।
अब टोटल जो इन्वेस्टमेंट की यहाँ पर नीड है वो फोर्टी डॉलर की है। तो ऑलरेडी मैंने फोर्टी डॉलर से किया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, बट बेटर होगा कि आप इसे 500 या हज़ार डॉलर से ट्राई करो और नेक्स्ट वीडियो पे मैं हज़ार डॉलर से ही ट्राई करके आपको लाइव दिखाऊंगा किस तरह से आप मल्टीपल टाइम किस तरह से आप यहाँ पर इस तरह से मार्टिंगल ट्रेडिंग बोर्ड में आप प्रॉफिट बना सकते हो। अगर दोस्तों ये यहाँ पर फ्यूचर ट्रेडिंग पे होती तो ये एज ए गैम्बलिंग की तरह आप इसे ले सकते थे, बट ये जे स्पॉट ट्रेडिंग पे है और आपको बीटीसी, इथेरियम या फिर डॉट इस तरह के कॉइन पे अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो मे बी कि आपके प्रॉफिट का साइज थोड़ा कम हो, बट यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट होगी वो इन लगभग से लगभग सेम होगी। तो ये हमारा एक बोट का आप एक बोट हमारी चल रही है जो कि सिर्फ फोर्टी डॉलर से मैंने जस्ट ट्राई किया था ये किस तरह से यूज होती है ताकि मैं आपको बता सकूं। तो ये कुछ इस तरह का है जो आप देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको शो करेगा। ऑर्डर डिटेल्स में आप जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो सोलह हज़ार छः सौ पैंसठ में बाइंग है, फिर सोलह हज़ार तीन सौ पच्चीस में बाइंग है, पंद्रह हज़ार नौ सौ पचासी में बाइंग है, पंद्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस में, फिर पंद्रह हज़ार तीन सौ पाँच में। तो टोटल सात पोजीशन थे, इस कारण से इसकी बाइंग कुछ बड़ी सी दिख रही है, पाँच छः पार्ट में दिख रही है। ऑर्डर हिस्ट्री है तो ऑर्डर हिस्ट्री आप देख सकते हो, इसने पहली बार बाई कर चुकी है, सत्रह हज़ार में इसने बाई किया और जो भी प्रॉफिट वगैरह है जो मैंने सेट कर रखा है उसी प्रॉफिट से निकाल के रखे। हालांकि फोर्टी डॉलर है तो जाहिर सी बात है कि आपको समझ में नहीं आएगी जब तक आप यहाँ पर पाँच सौ हज़ार डॉलर से ट्राई नहीं करते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं लाइव आपको करके दिखाऊंगा और क्या रिजल्ट होगी उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो I hope दोस्तों मार्टिंगल ट्रेडिंग बोर्ड आपको समझ में आ चुका होगा। कुकॉइन पर अकाउंट क्रिएट नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिलेगी, आप उसमें क्लिक करके अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।